हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। Science की आज की क्लास में हम Science का सेकेंड चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, जो है मृदा और फसलें। ठीक है, इसमें मिट्टी, मिट्टी के प्रकार पढ़ने हैं आपको, मृदा अपरदन क्या होता है ये देखना है। इसके बाद फसलें मतलब फसल चक्रीकरण देखना है कि फसल में फिर कौन सी फसलें आपकी हैं, रबी, खरीफ, जायद, ये सब। और फिर फसल में जो जो यंत्र उपयोग किए जाते हैं, कल्टीवेटर वगैरह, वो सब देखने हैं। ठीक है, तो आज हम मृदा के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले मैंने आपका फर्स्ट चैप्टर करवा दिया है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो चैनल पर पड़ी हुई है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं मृदा से। मृदा या मिट्टी होती क्या है? तो मिट्टी को English में सभी को पता है Soil बोलते हैं। तो पृथ्वी की जो ऊपरी सतह होती है वही मृदा कहलाती है। जो ऊपरी दानेदार सतह होती है वो मृदा कहलाएगी आपकी। मृदा का जो निर्माण है वो लाखों वर्षों में चट्टानों के छोटे-छोटे कणों में टूटने तथा उनमें वनस्पति और जीवों के सड़ने गलने से हुआ है। तो होता क्या है कि जो चट्टानें होती हैं बड़ी-बड़ी, वो लाख क्रिया क्या है, लाखों वर्षों की क्रिया है, एक एकदम से तो हो नहीं जाएगी कि आज चट्टानें टूटी और कल मिट्टी मिट्टी बन जाए, ऐसा नहीं होता है। चट्टानें छोटे-छोटे कणों में टूटेंगी, फिर वो जो कण होंगे, फिर वो कण और छोटे-छोटे कणों में टूटेंगे, तो धीरे-धीरे ये बहुत ही महीन कणों में टूट जाएंगे और फिर उसमें क्या होगा, वनस्पतियाँ सड़ेंगी। धीरे-धीरे वनस्पतियाँ भी तो साथ-साथ सड़ रही होंगी, जीव जंतु भी सड़ रहे होंगे उसमें। ठीक है, वही सब मिलके धीरे-धीरे क्या होता है, हमारी मिट्टी बन जाती है। ठीक, मिट्टी को अब आप देखेंगे कि मिट्टी में कणों के प्रकार, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है आपका, पूछा भी जाता है मिट्टी में कणों के प्रकार। तो मिट्टी में अलग-अलग प्रकार के कण पाए जाते हैं। ऐसा तो है नहीं कि सब एक ही जैसे कण हो, कुछ छोटे होते हैं, मतलब कुछ आकार में छोटे होंगे, बहुत ही महीन होंगे, कुछ उससे बड़े होते हैं, जैसे बालू वगैरह आपने देखी होगी। तो यही वही यहाँ पर दिया गया है कि मृदा में अलग-अलग प्रकार के कण पाए जाते हैं। फर्स्ट है आपका मृत्तिका, इसे चिकने कण या क्ले भी बोलते हैं English में। ठीक है, ये क्या होते हैं, ये बहुत ही महीन होते हैं, बहुत कम आकार के होते हैं। अगर इनके कणों का आपसे व्यास पूछा जाए तो कितना होगा, zero point zero zero two M M से कम होते हैं। ठीक है, फिर होता है आपका गाद या सिल्ट, इनके कणों का आकार होता है zero point zero zero two से zero point zero two M M तक। ठीक, फिर आपके बालू या सैंड आती, इसमें भी आपकी दो आती हैं बालू, एक महीन और एक उससे मोटी आती है। ठीक है, तो उनके अगर कणों का आकार देखेंगे तो ये पॉइंट ज़ीरो टू से कितना होगा, टू एम एम तक होगा आकार। ठीक है, अगर बजरी देखें तो बजरी बालू से भी बड़ी होती है कण में, अगर इसके कण देखे जाएँ तो कण का आकार कितना होगा इसका, टू एम एम से अधिक। ठीक है, आप, आप इसमें याद कर लीजिए मृत्तिका का आकार, मृत्तिका का आकार पूछा जाता है कणों का। ठीक है, अ, फिर हम देखते हैं कि कणों का जो आकार है इसके अनुसार इनके क्रम क्या है कणों का। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका। तो सबसे पहले आपकी क्ले या मृत्तिका आएगी। ठीक है, मृत्तिका के कण क्या होते हैं, बहुत छोटे होते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद आपकी सिल्ट या गाद आती है। ठीक है, इस तरीके से निशान लगा हुआ है तो आपको ये समझ में आ रहा होगा, जिधर मुंह खुला होता है उसकी क्या होता है, उधर साइड बड़ी वाली वैल्यू लिखी जाती है और जिधर बंद होता है उधर छोटी वाली, यानी कि उससे छोटा मान। तो यहाँ से समझ में आ रहा होगा, सबसे पहले क्ले आएगी यानी कि मृत्तिका के कण आएंगे, सबसे छोटे होंगे ये। उसके बाद अगर कण पूछे जाएँ तो गाद के आते हैं, वो मृत्तिका से बड़े होंगे। फिर आपका जो बालू के कण होते हैं, कणों का आकार वो गाद से बड़ा होता है और बजरी के कणों का आकार बालू से भी बड़ा होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखना सबसे इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। नेक्स्ट आएंगे मृदा के उपयोग के बारे में। तो मृदा का क्या-क्या उपयोग होता है मिट्टी का? सबसे फर्स्ट तो क्या है, बर्तन बनाने में। हम सभी जानते हैं क्या मिट्टी के बर्तन देखे होंगे ना आप लोगों ने, सुराही हो गया, सुराही और घड़े का यूज़ तो गर्मियों में पानी के लिए करते हैं, पानी को ठंडा करने के लिए, ठीक है। तो वही है बर्तन निर्माण में सुराही, घड़ा, मटका, कुल्हड़ वगैरह चाय पीने के लिए क्या ये मिट्टी से ही तो बनते हैं। नेक्स्ट है आपका भवन निर्माण की सामग्री ईंट आदि बनाने में। तो जो ईंट बनती है भवन के लिए वो किससे बनती है, मिट्टी से ही बनती है। मिट्टी को पहले ईंट बनाएंगे, फिर उसको ईंट को पकाते हैं, ऐसे ईंट बनती है। फिर क्या है, जीवों के लिए वास स्थान का कार्य करती है। मिट्टी में क्या है आपके कई सारे जीव जंतु रहते हैं, जैसे चूहा हो गया आपका, केंचुआ, चींटी, दीमक, नेवला, चूहा इत्यादि क्या है, मिट्टी में ही रहते हैं ये सब। फिर नेक्स्ट क्या है, पेड़ पौधों के लिए उपयोगी। हम सभी जानते हैं कि पेड़ पौधे किस में लगाए जाते हैं, मिट्टी में, और ये मिट्टी से ही क्या करते हैं, जल और खनिज लवणों को अवशोषित करते हैं, ठीक है। पेड़ के लिए हम अगर पानी है तो पेड़ के ऊपर डालो तो थोड़ा ना जाएगा उसमें, उसमें मिट्टी में देते हैं और पेड़ पौधे मिट्टी से ही जल को अवशोषित करेंगे, तो ये पेड़ पौधों के लिए भी उपयोगी होते हैं। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए ह्यूमस। ह्यूमस पूछा जाता है कि ह्यूमस क्या होता है, तो ह्यूमस भूरे काले रंग का कार्बनिक पदार्थ होता है। यह पेड़ पौधों और जीव जंतुओं के प्राकृतिक रूप से विघटन से बनता है। क्या होता है कि जब पेड़ पौधे और जीव जंतु मिट्टी में गिरते हैं या मिट्टी में मर जाते हैं तो धीरे धीरे क्या होता है उनका, धीरे धीरे उनका विघटन होगा, ठीक है। प्राकृतिक रूप से वो सड़ेंगे, उसके अंदर मिट्टी में सड़ के गल जाएंगे, तो वही क्या है धीरे धीरे फिर उसमें एकदम मिक्स हो जाएंगे। तो यही है, ये जो चीज़ें होती है ना, ये सड़े गले पदार्थ जीव जंतुओं के या वनस्पति के, यही कहलाते हैं ह्यूमस, ठीक है। अब ह्यूमस है क्या, भारतीय मृदा में ये सबसे कम पाया जाता है, ठीक है। ह्यूमस क्या है, यहाँ की जो मिट्टी है भारत की, इसमें सबसे कम पाया जाता है, इस पॉइंट को ध्यान रखना, ठीक है। अब आते हैं मिट्टी के प्रकार के ऊपर। तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार जो भारत की मिट्टी है वो रंग और संरचना के आधार पर आठ वर्गों में बांटी गई है, ठीक है। वैसे आपको कई सारी मिल जाएंगी मिट्टियाँ, लेकिन इसके अनुसार भारतीय कृषि अनुसंधान के अनुसार केवल आठ प्रकार हैं मिट्टी के। पहला है जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, पर्वतीय मिट्टी, दलदली मिट्टी, मरुस्थलीय मिट्टी और लवणीय मिट्टी, ठीक है। आठ प्रकार की आपकी मिट्टियाँ। अब इन मिट्टी के बारे में हम थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। फर्स्ट है आपकी जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी क्या होती है, इसे दोमट मिट्टी या कछारी मिट्टी भी कहा जाता है। यह मिट्टी नदियों द्वारा पहाड़ी क्षेत्र से लाकर मैदानी क्षेत्रों में बिछा दी जाती है। यह भारत के उत्तरी मैदान, तटीय मैदान और प्रायद्वीपीय भारत के डेल्टा प्रदेशों में पाई जाती है। ये जो आपकी मिट्टी है ना, जलोढ़ मिट्टी, ये नदियों से आती है, ठीक है। नदियाँ क्या होती है, अपने साथ में कई सारी चीज़ें बहाते हुए लेके आती ना, तो अपने साथ में मिट्टी भी बहा कर लेकर आती हैं, ठीक है। और जब फिर धीरे धीरे क्या होता है, जहाँ पर डेल्टा बन रहा है या मैदानी क्षेत्र आ रहा है, तो यहाँ पर वो धीरे धीरे मिट्टी बिछाती हुई चली जाती है और जल अपना आगे ले जाती हैं। तो ये ऐसे क्षेत्रों में आपको मिलेगी, उत्तरी मैदान में अधिक मात्रा में पाई जाती है और आपकी ये डेल्टा प्रदेशों में भी मिलती है देखने को मिट्टी, ठीक है।
सबसे उपजाऊ मिट्टी की बात करें तो जलोढ़ मिट्टी आपकी सबसे उपजाऊ मिट्टी होती है, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना, सबसे उपजाऊ मिट्टी कौन सी है आपकी? जलोढ़ मिट्टी है, ठीक है। नदियों से आई हुई मिट्टी है ना, तो नदियों की जो मिट्टी होती है वो सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है, ठीक है। इसमें प्रचुरता की बात करें तो चूना और पोटास इसमें अधिक मात्रा में पाया जाता है। और कमी की बात करें तो अभी आपको बताया था ह्यूमस, तो मतलब ह्यूमस आपको केवल दलदली मिट्टी में अच्छी मात्रा में देखने को मिलेगा, बाकी जितनी मिट्टियाँ हैं सब में आपको ह्यूमस क्या है, कम मात्रा में मिलेगा। तो यहाँ पर नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी होती है जलोढ़ मिट्टी में। सबसे अधिक कौन सी मतलब फसल के लिए उपयोगी है, तो धान की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी है। और धान के साथ साथ इसमें गेहूँ, मक्का, तिलहन, आलू की खेती भी कर सकते हैं, ठीक है। देखो मिट्टी क्या है, किसी एक फसल के लिए तो बहुत अधिक बहुत अच्छी होगी और बाकी ऐसा है कि उसमें और फसलें भी हो सकती हैं, ठीक है। तो सर्वाधिक उपयोगी अगर पूछी जाए तो धान के लिए है, बाकी इसमें गेहूँ, मक्का वगैरह भी हो सकती है। नेक्स्ट हम जलोढ़ मिट्टी के प्रकार देखेंगे तो जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है आपकी, ठीक है। एक होती है नई जलोढ़ मिट्टी, एक होती है पुरानी जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। नई जलोढ़ मिट्टी क्या होती है कि हर साल जब बाढ़ आती है ना तो बाढ़ के साथ में जो नदी का जो जल होगा उसके साथ में मिट्टी आ जाएगी और फिर जब बाढ़ चली जाएगी यानी कि बाढ़ हट जाएगी तो वो मिट्टी आपको प्राप्त हो जाएगी। तो वो जो मिट्टी होगी वो क्या होगी, वो नई मिट्टी होगी, ठीक है, नई जलोढ़ मिट्टी। तो उसका जो नाम है उसको खादर भी बोला जाता है, ठीक है। नई जलोढ़ मिट्टी ना बोल के खादर मिट्टी भी बोल सकते हैं उसको, ठीक है। और जो पुरानी जलोढ़ होती है उसको बोलते हैं बांगर मिट्टी, ठीक है। तो वही नीचे लिखा भी है कि नदी के निकट पाई जाती है, हर साल बाढ़ के कारण मिट्टी की नई परत का निर्माण होता है, ठीक है, वही खादर होती है। और बांगर क्या होती है, नदी के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों से दूर होती है। अगर इसमें सबसे अधिक उपजाऊ पूछी जाए तो खादर ज़्यादा हो जाएगी, बांगर कम उपजाऊ हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं काली मिट्टी के ऊपर। तो काली मिट्टी के जो अन्य नाम है वो क्या है, रेंगुर मिट्टी बोली जाती है, कपास की मिट्टी भी बोली जाती है और लावा मिट्टी भी बोली जाती है। लावा मिट्टी इसीलिए बोली जाती है क्योंकि ये क्या होता है, लावा से ही बनती है। कैसे होता है इसका निर्माण, देखिए इसका निर्माण ज्वालामुखी विस्फोट से निकले लावा के जमने से बनी बेसाल्ट से चट्टानों के टूटने से होता है। होता क्या है यहाँ पर समझ लीजिए कि जैसे आपका ज्वालामुखी से लावा निकला, ऐसे लावा निकला, ठीक है, धीरे धीरे जब ला, लावा निकला उसके बाद क्या होगा, आपकी एक चट्टान बन जाएगी, बेसाल्ट चट्टान है। बेसाल्ट चट आग्नेय शैलों का नाम सुना है, तो आग्नेय शैल वही होती है जो ज्वालामुखी से जो लावा निकलता है उससे बनती है, ठीक है। तो जब बेसाल्ट चट्टान जो बन जाएगी किससे बनी, लावा के जमने से बनी ना, लावा धीरे धीरे ठंडा होगा उसके बाद आपकी क्या होगी, चट्टान बन जाएगी। और ये जब चट्टान जब टूटेगी तो इससे जो कण बनेंगे या इससे जो छोटी छोटी कण बनने के बाद जो मिट्टी बनेगी वो मिट्टी आपकी कौन सी होगी, काली मिट्टी होगी, इसीलिए इसे लावा मिट्टी भी बोला जाता है, ठीक है। ये मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, उत्तरी कर्नाटक इन क्षेत्रों में देखने को मिलती है और सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी कहाँ, महाराष्ट्र में, ठीक है।
किसके लिए उपयोगी है? तो ये कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी मानी जाती है, ठीक है, इसीलिए इसको कपास की मिट्टी भी बोलते हैं। और लावा मिट्टी क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये लावा से बनती है, ठीक है, लावा से चट्टानें बनेगी और फिर चट्टानों के बाद ये मिट्टी बनेगी, ठीक है। ये बहुत ही महीन कण होते हैं इसमें, जैसे मृत्तिका होता है, मृत्तिका बोला था ना, ये मृत्तिका से ही बनी होती है, इस कारण क्या होता है, इसमें पानी सोखने की क्षमता सबसे अधिक होती है, ठीक है। ये कौन सी खेती के लिए, किस मतलब किसकी खेती के लिए उपयोगी है? तो ये कपास की खेती के लिए उपयोगी है। और जलोढ़ वाली किसके लिए थी? धान की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी थी। नेक्स्ट आते हैं लाल मिट्टी के ऊपर। तो लाल मिट्टी क्या है आपकी? प्रायद्वीपीय भारत में जहाँ कम वर्षा होती है उस जगह पाई जाती है, ठीक है। जैसे आपके क्षेत्र दिए हैं तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, इन जगह पे ये देखने को मिलेगी। इसके अलावा ये मिट्टी आपको महाराष्ट्र, कर्नाटक के कुछ भाग में भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। अब इसका जो लाल रंग होता है वो क्यों होता है? लाल रंग इसका होता है फेरिक ऑक्साइड के कारण। जब भी आपसे लाल रंग का, अगर आपकी माइंड में कुछ भी आया, लाल रंग किसी वस्तु का पूछा जाए, तो वहाँ पर जैसे मंगल ग्रह का लाल रंग क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे लौह तत्व यानी कि आयरन ज़्यादा। अब फेर फेरिक से कंफ्यूज मत होना, ये आयरन का ही नेम है, ठीक है। लोहे को ही फेरस बोलते हैं आपका, जो इसका लैटिन नाम होता है, ठीक है। तो आयरन ही है ये, ठीक है, आयरन यानी कि आपका लोहा, ठीक है। तो फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण इसका क्या है? लाल रंग, यानी कि जहाँ पर आपको आयरन देखने को मिलेगा ना, वहाँ पर आपको लाल रंग भी देखने को मिलेगा, ठीक है। ये लेकिन ये होता क्या है, जब ये मिट्टी आपकी जल को ग्रहण करती है, जल को सोख लेती है, तब ये मिट्टी कैसी कहलाती है? पीली दिखाई देने लगती है, ठीक है। पहले तो ये लाल रंग की होगी, लेकिन ये जब सो, जल को सोख लेगी जब ये, तब इसका रंग कैसा हो जाएगा? पीला दिखाई देगा, ठीक है। ये बाजरे की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी है, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी लेटेराइट मिट्टी। ये क्या होती है? इसे मखरी मखरली मिट्टी भी कहा जाता है। इसमें भी आपके लौह ऑक्साइड और एल्यूमिनियम की भरपूर मात्रा होती है, इसलिए इसका रंग भी क्या होता है? लाल होता है, ठीक है। देखिए लौह ऑक्साइड मिल गया, यानी कि आयरन ऑक्साइड बोल सकते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, यह कहाँ पाई जाएगी? तो यह केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु, उड़ीसा के कुछ हिस्से में पाई जाती है। ऐसा नहीं कि पूरे तमिलनाडु में पाई जा रही है, पूरे उड़ीसा में पाई जा रही है, नहीं, कुछ हिस्सों में पाई जाएगी, ठीक है। न, फिर ये किसकी खेती के लिए उपयोगी है? ये चाय, कॉफ़ी, काजू और इलायची की खेती के लिए उपयोगी है। कौन सी? लेटराइट मिट्टी। अगर हम लाल मिट्टी की बात करें तो किसके लिए उपयोगी थी? बाजरे की खेती के लिए। और अगर हम जलोढ़ मिट्टी की बात करें तो वहाँ पर आपकी धान की खेती के लिए उपयोगी थी, और काली मिट्टी कपास की खेती के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं पर्वतीय मिट्टी। तो ये आपको कहाँ देखने को मिलेगी? पर्वतीय क्षेत्र यानी कि हिमालय के आसपास के क्षेत्र में, ठीक है। तो वही यहाँ पर लिखा है, इसी इस मिट्टी का विस्तार पर्वतीय क्षेत्रों यानी हिमालय के आसपास देखने को मिलता है। पहाड़ी क्षेत्रों में बागवानी, कृषि, चाय की अधिक मात्रा होती है, ठीक है। यानी कि चाय यहाँ पर इस मिट्टी में अधिक बोई जाती है, यानी कि चाय की खेती सर्वाधिक होती है, ठीक है।
नेक्स्ट आते हैं दलदली मिट्टी या पिटमय मिट्टी इसको बोला जाता है। दलदली मिट्टी, इसमें आपको किसकी मात्रा देखने को मिलेगी? ह्यूमस सर्वाधिक मात्रा में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो भारी वर्षा और आर्द्रता वाले क्षेत्रों में ये मिट्टी पाई जाती है। ह्यूमस जैव तत्व पर्याप्त मात्रा में उपस्थित होते हैं, इस कारण इसका रंग कैसा होता है? गाढ़ा काला बोलते हैं, ठीक है, हल्का मतलब काले रंग की होती है लगभग, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है इसका कि ये कहाँ मिलती है, तो केरल, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल में मिलती है ये, ठीक है। इनके कुछ हिस्सों में मिलेगी कौन ये वाली मिट्टी, और इसमें जीवाश्म प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। किस मिट्टी में? आपकी दलदली मिट्टी में, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी मरुस्थली मिट्टी, तो नाम से ही क्लियर हो रहा है कि कहाँ मरुस्थल के क्षेत्र में देखने को मिलेगी, यानी कि राजस्थान की साइड, ठीक है। इस प्रकार की मिट्टी में मृदा में जो क्या होती है, नमी की कमी होती है, यानी कि नमी कम होगी, यानी पानी कम होगा इन मिट्टी में, ठीक है। यह देखने में बलुई होती है और प्रकृति में लवड़ी होती है, ठीक है, रेतीली सी आपको लगेगी, ठीक। फिर क्या है, यह कहाँ राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा में देखने को मिलती है, ठीक है। सर्वाधिक राजस्थान में देखने को मिलेगी, फिर गुजरात, पंजाब में भी कुछ हिस्से में ये मिट्टी मिल जाएगी, ठीक है। ज्वार और बाजरे की खेती के लिए ये उपयोगी है, ठीक है। मोटा अनाज हो सकता है, मतलब बहुत अनाज नहीं हो सकता इस मिट्टी में, पता है आपको नमी की कमी है ना, तो ज़्यादा खेती अच्छे से नहीं होगी इसमें, लेकिन फिर भी कुछ फसल के लिए तो उपयोगी होगी ना, तो वो आपकी ज्वार और बाजरा हो जाएगी। लवणीय मिट्टी, तो लवणीय मिट्टी का जो नाम है अन्य रेह, ऊसर और कल्लर मिट्टी भी बोलते हैं। इसमें सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम सबसे अधिक मात्रा में होते हैं। लवणीय है ना, तो इसमें क्या है कि लवण की मात्रा अधिक होगी, ठीक है। सबसे ज़्यादा ये कहाँ पाई जाती है? गुजरात में पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। मिट्टी मिट्टी में आपका क्या होता है, अगर कोई फसल बोनी है तो उसके लिए सबसे अच्छी मिट्टी का अगर पीएच मान की बात करें, ठीक है, तो वो आपका होता है छः से सात के लगभग, ठीक है। छः से सात पीएच मान है तो वो क्या है, आ, सही है फसल के लिए, ठीक है। अब कुछ ऐसा भी होता है कि मिट्टी में अम्ल की मात्रा ज़्यादा हो जाए, ठीक है, एसिड की मात्रा, और कुछ क्या है मिट्टी में क्षार की मात्रा ज़्यादा हो, यानी कि बेस की मात्रा, तो उस मात्रा को कंट्रोल करने के लिए, कम करने के लिए हमें क्या कुछ पदार्थ उसमें मिलाना पड़ेगा। तो फर्स्ट पॉइंट वही है आपका कि मिट्टी की अगर अम्लीयता बढ़ जाए तो उस अम्लीयता को कम करने के लिए हमें कौन सा पदार्थ मिलाना पड़ेगा, उसमें लाइम या चूने को मिलाते हैं, ठीक है, चूने का उपयोग करते हैं। क्षारीयता को कम करने के लिए किसका उपयोग करेंगे, तो क्षारीयता को कम करने के लिए जिप्सम का उपयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है मृदा अपरदन। तो मृदा अपरदन को आप नाम से ही समझ रहे होंगे, इसमें क्या मिट्टी का कटाव हो जाएगा, मिट्टी यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँच जाएगी, ठीक है। तो वही है मृदा के एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचने अथवा मूल स्थान, जो उसका स्थान है ना वहाँ से वो हट जाए, उसी को क्या कहते हैं, मृदा अपरदन। जैसे आंधी तूफान आया, मिट्टी उड़ के क्या हुई, ऊपर की जो मिट्टी है ऊपरी परत वो इधर से उधर पहुँच गई। बाढ़ वगैरह आई तो इसमें भी काफ़ी मिट्टी, ऐसा तो है कि नई मिट्टी आ रही है पर जो मिट्टी वहाँ पर उस स्थान पर थी वो भी तो बह के चली जाएगी ना, तो वही मृदा अपरदन कहलाता है।
अब मृदा अपरदन से होने वाली हानियों को देख लीजिए। सबसे पहला क्या, अधिक अपरदन होगा तो ऊँची भूमि क्या होगी, नीची हो जाएगी। सीधी सी बात है, जब मिट्टी वहाँ से बहुत ज़्यादा अपरदन हो रहा है तो मिट्टी क्या है, अपने स्थान से हटती चली जाएगी और हट हटने के बाद क्या होगी, ये जो भूमि होगी वो क्या होगी, नीचे पहुँच जाएगी आपकी, ठीक है। मृदा अपरदन के कारण ऊपरी परत हट जाएगी तो उससे क्या होगा, जो नीचे की परत होगी वो क्या होगी, नीचे की परत फिर आ जाएगी ऊपर, तो जो नीचे की परत होगी वो क्या होगी, वो ज़्यादा उपजाऊ नहीं होगी, ठीक है, उतनी उपजाऊ नहीं होगी जितनी ऊपर वाली होगी, ठीक है। और वो अपरदन से हट गई आपकी। नेक्स्ट इसका कारण क्यों होता है कि मृदा अपरदन हो क्यों रहा है, मृदा अपरदन के कारण क्या क्या हैं, तो सबसे पहला है वनों की कमी, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि मृदा, अब देखो मृदा अपरदन का अगर हम बोलें कि मृदा अपरदन रोक दिया जाए तो वो क्या होगा, मृदा को संरक्षित करना हो जाएगा। तो मृदा संरक्षण में क्या आता है आपका सबसे पहला उपाय, तो यही बोलते हैं कि वनों को जितना जितना ज़्यादा हो सके वनों की रक्षा करो, पेड़ पौधे लगाओ, कि इससे होता क्या है, मृदा अपरदन आपका रुक जाता है, ठीक है। अब अगर कारण पूछा जाए तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि पेड़ पौधों की कटाई, वनों की कटाई, तो यही कारण हो जाएगा, ठीक है। वनों की कमी होना ये क्या हो जाएगा, कारण हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, नदियों की बाढ़ से कटाव, जब नदियों में बाढ़ आ जाती तो उससे भी क्या आपका मृदा अपरदन होता है, ठीक। वर्षा की अधिकता, बहुत अधिक तीव्र बाढ़, तीव्र मात्रा में या मूसलाधार बारिश हो रही है तो उससे भी क्या होगा, आपका मृदा का अपरदन होगा, ठीक है। तीव्र हवाएँ, बहुत तीव्रता से हवाएँ बहेंगी तो उससे भी आपका क्या होगा, मिट्टी एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाएगी, तो वो भी मृदा मृदा अपरदन का कारण है, ठीक है। खुदाई, सड़क निर्माण, बाँध वगैरह जब बहुत अधिक मात्रा में ये सब हो रहा हो तो भी आपका क्या है, मिट्टी का अपरदन हो रहा है, ठीक है। अब इसके उपाय क्या क्या हैं, कैसे मृदा को संरक्षित कर सकते हैं, कुछ भी अगर पूछा जाए दोनों में से तो दोनों में एक ही उपाय आपको लिखने हैं, ठीक है। वनों की कटाई पर रोक लगा दो, ठीक है। वनों की कटाई कम से कम की जाए तो क्या होगा, मृदा अपरदन आपका रुकेगा, ठीक है, मृदा संरक्षित होगी। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, वृक्षारोपण को बढ़ावा देना, मतलब अधिक से अधिक मात्रा में वनों को लगाना, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, बाढ़ वाले क्षेत्रों में क्षेत्र के दोनों ओर वन लगाकर पानी को इधर उधर कर देना, ठीक है। बाढ़ वाले जो क्षेत्र हैं इसमें क्या होगा, बहुत अधिक मात्रा में कटाव होगा ना, तो वहाँ पर वन पेड़ पौधे लग जाएँगे इधर उधर, तो उससे क्या होगा, पेड़ पौधों का काम क्या होता है, जब जो जड़ होती है उनकी वो मिट्टी को बांधे रखती है, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाओ तो उससे मृदा अपरदन कम होगा, क्योंकि जो मिट्टी है ना वो जड़ों की सहायता से क्या है, बंधी रहेगी, इकट्ठी रहेगी नीचे, ठीक है। फसल चक्र का उपयोग करना, फसल चक्र क्या होती है इस चीज़ को हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन अभी बस यहाँ पर इतना समझ लो कि मतलब कि जो एक फसल बो दी उसके बाद दूसरी फसल को बोना, उसके बाद तीसरी फसल, यानी कि अलग-अलग फसलों को बोने से क्या होता है, जो मिट्टी होती है उसकी उपजाऊ शक्ति बनी रहती है, तो वही आपका होता है फसल चक्रण, ठीक है। अदल बदल के फसलों को बोना वो कहलाएगा फसल चक्रण। फिर क्या है, अनियंत्रित पशुचारण पर रोक लगाना, ठीक है। जैसे पशुचारण यानी कि जो पशु हैं वो उनको मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मिट्टी वो खा रहे हैं घास वगैरह, तो उस पर रोक लगानी चाहिए। इससे क्या होता है, जब उन्होंने घास खाई तो जो ऊपरी परत की मिट्टी होगी वो हट जाएगी और नीचे की मिट्टी ऊपर आ जाएगी, ठीक है। तो इससे क्या, इससे भी मृदा अपरदन होता है आपका, ठीक है। तो अनियंत्रित पशुचारण पर रोक लगाना। नेक्स्ट आपका सिक्स पॉइंट है, बाढ़ नियंत्रण रोकने के लिए नदियों पर बाढ़ बना, बांध बनाना, ठीक है। जब बाँध, बाढ़ आती है ना तो उसको रोकने के लिए, उस पर नियंत्रण करने के लिए क्या होना चाहिए, नदी पर बांध बनाना चाहिए। इससे भी मृदा अपरदन रुकेगा और मृदा क्या होगी, संरक्षित होगी, ठीक है। तो आपने मृदा अपरदन के उपाय और इनका संरक्षण समझ लिया, ये इंपॉर्टेंट है आपका। और जो मिट्टी के प्रकार बताए थे वो मिट्टी के कणों का आकार, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। नेक्स्ट क्लास में हम फसल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फसल चक्रण क्या होता है, फसलों में कौन-कौन से उनकी जुताई बुवाई ये सब क्या है, इनके मीनिंग क्या होते हैं और फसल के लिए कौन-कौन से यंत्र यूज़ किए जाते हैं वो सब पढ़ेंगे, ठीक है। आशा करती हूँ आपको क्लास अच्छी लगी होगी। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye bye, take care.